बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। और अगर आप नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आगे बढ़ाएं। और आज के सेशन में देर नहीं करूंगा, बता दूं आपको क्या पढ़ना है। आज हम पढ़ेंगे verbal reasoning, यानी verbal reasoning का यह चैप्टर होगा जिसके अंदर हम वर्बली रीजनिंग को कैसे सॉल्व करते हैं, verbal reasoning क्या है, इसके बारे में हमसे बात करते हैं। तो verbal reasoning को समझने का सबसे आसान तरीका क्या है, मैं आपको सीधा क्वेश्चन दिखा दूं जिससे कि आप आसानी से verbal reasoning को समझ पाएं और आसानी से आप इजीली क्वेश्चन को मैनेज कर पाएं। इज इट ओके ना? तो चलो शुरू करते हैं और आपके सामने रखता हूं verbal reasoning को और आपके सामने पुट करता हूं आज का पहला प्रश्न। उम्मीद करता हूं आपको बहुत समझ में आएगा। बहुत आसान सवाल है। इसमें क्या होता है, इसमें आपको कुछ वैल्यूज दी जाती हैं और आपको आइडेंटिफाई करना है कि इनमें से ऑड टर्म कौन सा है। कुछ वैल्यूज दी होंगी, कुछ बेसिक प्रॉपर्टी के आधार पर आपको कुछ चीज दी जाएंगी और उन्हीं चीजों में आपको ढूंढना है कि कौन सा टर्म इनमें से अलग है। ये सिंपल थ्योरी है, सिंपल सी बात है और मुझे उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन में जल्दी से अपने कमेंट्स देंगे मुझे और मुझे पता लगेंगे आपके आंसर। बफरिंग नहीं है, इट्स एवरीथिंग ओके। और जल्दी जल्दी से मजेदार सेशन होने वाला है और रियली मानिए verbal reasoning को आज मैं आपके दिमाग में पूरा भर दूंगा, लेकिन आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा क्या, ओम स्वाहा, यानी एक आहुति तो आपको लगानी पड़ेगी अपने लाइक की। तो एक लाइक की आहुति लगा दो, एक शेयर की आहुति धीरे से ओम स्वाहा कर दो, तो ये चीजें आगे बढ़ाओ और जल्दी से बच्चों को बोलो कि यहां पर आपको केवीएस, एनवीएस, एपीएस सभी के लिए रीजनिंग को मैं समझा रहा हूं। तो राइट ऑप्शन मुझे मिला है, अपना टाइम आएगा। बहुत बढ़िया, पहला सवाल आते ही उन्होंने एकदम दिया है तेजी के साथ। तो जल्दी से आप लोगों की शुरुआत हुई है, मुझे उम्मीद है कि जैसे आप सवालों के जवाब दे रही हैं, दैट्स वेरी नाइस, बहुत जल्दी आप मुझे अपने आंसर जरूर पहुंचाएंगे। बहुत बढ़िया, तो यहां पर सवालों का सिलसिला शुरू हुआ है और आपके जवाब मुझे, मैं आपके कमेंट्स पढ़ लूं एक बार। बहुत बढ़िया, आप सबके कमेंट्स मुझे यहां आने लगे हैं, वेरी गुड, ओम नमः शिवाय, बहुत बढ़िया। तो जवाब आपने दिया है ऑप्शन नंबर, बहुत बढ़िया, यहां पर आपने कहा ए, एकदम सही जवाब है। क्यों? देखो ये तीनों आकृति, अगर हम तीनों चित्र की बात करें, आकृतियों की बात करें, तो मैं अगर अल्फाबेट के बारे में बात करूं तो ये तीनों अल्फाबेट कॉन्सोनेंट्स हैं, जबकि ये जो ए लिखा है, this is what, this is vowel. A is a, A is an vowel, A is a vowel. तो ये क्या है, ए एक वोवल है जिसको आप बोलते हैं क्लियर? Okay great. तो पहला आसान सवाल था, आसानी से आपने किया। एक और सवाल देखते हैं, जबकि बी सी डी अलग अलग है। एक और सवाल, चलो, दिए गए विकल्पों में से विशेष शब्द संख्या का चयन करो। अब देखो यहां पर भी कुछ सामने दिखे हैं, मोहम्मद अजहरुद्दीन, सुनील गावस्कर, ध्यानचंद, युवराज सिंह। तो यहां पर आपका जवाब मैं चाहूंगा तेजी से मिले साहब, बिना किसी देरी के। उम्मीद करता हूं आपका जवाब मुझे बड़ा आसान मिलेगा। तो यहां पर देखते हैं क्या मिलता है। जल्दी से शेयर कर दो सेशन को भाई, आग की तरह फैलाओ और आंसर को जल्दी से पाओ। दीजिएगा जवाब क्या होगा, मोहम्मद अजहरुद्दीन, सुनील गावस्कर, ध्यानचंद या फिर युवराज सिंह। देखते हैं जवाब क्या मिलता है। और यहां पर मुझे मिला है बी, सुनील गावस्कर। बहुत बढ़िया से जवाब मिल रहा है मुझे, ऑप्शन बी। क्या ये सही जवाब है? लेकिन मुझे लगता है आपका विकल्प गलत है। अपना टाइम आएगा। आपका विकल्प मुझे लगता है गलत, आपने गलत विकल्प को चुनाव किया है। क्यों समझिएगा, यहां पर तीन चार लोगों के नाम दिए गए हैं और वो तीन चार लोग क्या हैं, वो किसी न किसी से एक साथ कोरिलेट करते हैं, लेकिन सिर्फ एक व्यक्ति ऐसा होगा जो थोड़ा सा अलग चलेगा। यानी अगर हम आप बात करें, मोहम्मद अजहरुद्दीन हमारे क्रिकेटर हैं, हमारे सुनील गावस्कर साहब क्रिकेटर हैं, हमारे युवराज सिंह भी क्रिकेटर हैं, लेकिन हमारे ध्यानचंद साहब जो हैं वो आप सब जानते हैं ना, बॉल का जादूगर, हॉकी का जादूगर, यानी हॉकी के जादूगर हैं ध्यानचंद का आपने सुना होगा, है ना। तो अभी राजीव गांधी पुरस्कार को बदलकर ध्यानचंद पुरस्कार रखने की घोषणा अभी मैंने एक लेख पढ़ा था, होने वाली है, जहां पर अभी राजीव गांधी जो खेल रत्न पुरस्कार है उसका नाम ध्यानचंद पुरस्कार किया जाए, क्योंकि हॉकी के जादूगर इनको कहा जाता है, इसलिए ये व्यक्ति अलग है। तो आपको क्या करना है, इनमें से लिखा ना विषम है, कौन सा वर्ड अलग है ये आपको पहचानना था। बहुत बढ़िया, एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर दम तोड़ेगा और उसका दम आप निकालोगे। कहते हैं ना मैं निकाल दूंगा उसका दम। ओके, निम्नलिखित प्रश्नों में से एक विकल्प का चयन करें जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। ऑप्शन ए, विकल्प A, I E B O. What is the right answer from your side? सोचो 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 सोचो, जल्दी से सोचो और जवाब दो। क्या होगा? यहां पर देखेंगे ए आई ई बी ओ, तो क्या लगता है आपको, क्या लगता है आपको? और आपने जवाब दिया है बिल्कुल बढ़िया, बहुत बढ़िया, अपना टाइम आएगा। That is option number B. काहे, क्यों? क्योंकि आई ई ओ आप सब सुने हैं, ए ई आई ओ यू, ये सब क्या है? These are vowels, लेकिन B is the consonant. So इन सब में तीन तो एक जैसे हैं, ये बी अलग फंस गया बस बेचारा। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस।
और आपने जवाब दिया है सी कॉन्सोनेंट है। बहुत बढ़िया। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित प्रश्न में एक विकल्प का चयन करें जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। अब देखते हैं इस भिन्न में आप मुझे क्या बताते हैं। तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। Let's see what will be your right answer. सवाल आपके सामने है। ओके, 88, 97, 132, 121, इनमें से आपको बताना है कौन सा विकल्प अलग है। बहुत ही सिंपल सवाल है, उम्मीद करता हूं जवाब भी एकदम उचित तरीके से आपका मिले। 88, 97, 132 और 121, व्हाट इज एक विकल्प जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। इस तरह से आपको आंसर देना होगा, तभी आप समझ पाएंगे, तभी आप कर पाएंगे। Let's see, B option मिला 97 को भाई यहां पर मिला है बी। ओके, पूनम ने कहा बी, बाकी सबने अपना टाइम आएगा बी। क्या बात है, सब लोग बी बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं बी? चलो समझते हैं। देखो कुछ ना कुछ तो कॉमन दिख रहा है। अट्ठासी, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह से कट गया ये तो, ग्यारह ग्यारह हम एक सौ इक्कीस, ग्यारह में अगर बारह की गुणा करूं तो बत्तीस, तो भाई यहां पर तो 99 होना चाहिए था, है ना, तो ग्यारह से कट जाता, ग्यारह नौ निन्यानवे, तो आठ नौ ग्यारह बारह कोई बात नहीं थी, ये इलेवन से कट जाता। लेकिन यहां पर बाकी सब जितने भी नंबर्स लिखे हैं वो इलेवन के मल्टीपल्स हैं, लेकिन यहां पर 97 मल्टीपल नहीं है। किसका? इलेवन का। क्लियर है भाई, समझ में आ गई बात? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ें। वेरी वेरी गुड। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर आएगा, देखते हैं क्या। निम्नलिखित आकृतियों में से विषम शब्द का चयन करो, इनमें से कौन सा शब्द अलग है? A D five, L M twenty five, G K nineteen, S U forty. तो ये ऑप्शन है ए, ये ऑप्शन है बी, ये ऑप्शन है सी और ये ऑप्शन है डी। इनमें से कौन सा विकल्प आप मानते हैं अलग है? तो देखेंगे आपका जवाब मुझे क्या मिलता है। विषम शब्द को आपको चयनित करना है कि कौन सा इनमें से अलग होगा। तो जवाब आपके सामने होना चाहिए और यहां पर आपका जवाब क्या मिलेगा देखते हैं क्या मिलता है। आकृतियों में से विषम शब्द इनमें से कौन सा है? आपके सामने कुछ आकृतियां प्रदर्शित हो रही हैं और मुझे उम्मीद है तो यहां पर सी ऑप्शन सबसे ज्यादा मुझे सबसे पहले दिया है उन्होंने सी। ये किसने कहा सी? देखो आप समझना, अगर शायद आपको याद हो और आपको पता हो तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते थे। देखो ए डी लिखा है पांच नंबर, एल एम लिखा है ट्वेंटी फाइव नंबर, जी के लिखा है नाइनटीन, एस यू लिखा है फोर्टी। काहे लिखा है समझो। देखो ए का वैल्यू होता है वन, डी का वैल्यू होता है चार। अगर नंबर की बात करें तो मैंने दोनों को जोड़ा वन प्लस चार इज इक्वल टू पांच। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सही लिखा हुआ है।
इसकी बात करते हैं, एल होता है बारह, एम होता है तेरह, एल होता है बारह, एम होता है तेरह, दोनों को जोड़ दिए तो कितना हो गया आपने कहा ट्वेंटी फाइव, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसकी बात करते हैं, जी होता है सेवन, के होता है इलेवन, दोनों को जोड़े तो कितना होता है एटीन, लेकिन यहां तो नाइनटीन लिखा हुआ है, बस यही गड़बड़ कर दी है सवाल में, तो यही ऑप्शन अलग है। समझ में आ गई बात सबको, कैसे किया है मैंने सवाल? यस के नो? सभी लोगों को क्लियर है भाई, हाँ कि ना? Is it clear you to all? Yes के नो? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से जागो और आगे बढ़ो। क्लियर है? ओके, तो राइट ऑप्शन क्या हुआ? ये वाला आपके सामने लिख दिया। आप इनको याद भी कर सकते हैं, मैंने आपको बताया भी था। जैसे आप करते जे ओ टी वाई, तो ये क्या है? जे क्या होता है? दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, आप इसको ऐसे लिख लेते हैं। और बाकी सबके नंबर्स मैंने आपको याद भी कराए हुए हैं कैसे करते हैं प्रीवियस सेशन में। एक और सवाल, चलो, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द यानी अक्षर संख्या संख्या युग्म का चयन करें, कौन सा अलग है ये आपको बताना है। भाई लाइक वाइक करते रहो साथ साथ में जल्दी से। लंब, आधार, कर्ण या त्रिज्या, इनमें से अलग कौन सा है? लंब है, आधार है, कर्ण है कि त्रिज्या है? बड़ा सिंपल सवाल है, इसको तो बड़ी आसानी से आप कर लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए सवाल को, मुझे उम्मीद है। और यहां पर जवाब देखते हैं क्या मिलता है आपका, और यहां पर डी मिल रहा है। क्यों? क्योंकि आप सभी जानते हैं ये एक ट्रायंगल मैं बना देता हूं, इसको क्या बोलते हैं? कर्ण। इसको क्या बोलते हैं? आधार। इसको क्या बोलते हैं? लंब। तो ये सब किसके? ट्रायंगल के पार्ट हैं। लेकिन अगर मैं इसकी बात करता हूं त्रिज्या की, तो ये किसका पार्ट है? ये सर्कल का पार्ट है, ये वृत्त का पार्ट है। तो ये तीनों किससे रिलेटेड करते हैं? त्रिभुज से। ये किससे करता है? त्रिज्या से, है ना? बहुत बढ़िया। एक और सवाल, चलो आनंद आ रहा है ना सवाल करने में, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है ना? इजीली आप मैनेज कर पा रहे होंगे सवालों को। एक और सवाल चलो देखते हैं। Choose the word which is least like the other word in a group, यानी आपको नीचे लिखे वर्ड्स में से उस ग्रुप को चयनित करना है जो अलग है। Calendar, date, day, month, year. तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। यहां पर choose the word which is least like the other word in a group, जो बिल्कुल अलग है। कैलेंडर है, डेट है, डेज है, मंथ है, ईयर है, इनमें से क्या आपको जवाब मिलता है जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। Let's see what will be your right answer.
Let's see, B. तो किसी ने कहा डेट अलग है, कोई बोलेगा डे अलग है, कोई बोले मंथ, कोई ईयर। अच्छा ओके, चलो एक बात पूछते हैं आपसे। इस सवाल में बड़ा आसान आंसर है और जो होगा yes, A, A is the right answer. क्यों? कैलेंडर तो सब जानते हैं ना, कैलेंडर में आपके घर में टंगा होता है कैलेंडर, सबके घर में कैलेंडर होता है। उस कैलेंडर में क्या होता है, सबसे पहले होते हैं किस साल का वो कैलेंडर है, उसके बाद आते बारह महीने का एक एक पेज, उस पेज में सात दिन का और सात दिन में डेट, यानी ये सब कैलेंडर के पार्ट हैं। All are these the part of calendar. तो ये सब क्या है, ये कैलेंडर के सब पार्ट है, date, day, month and year, ये सब कैलेंडर के पार्ट्स माने जाते हैं। इस वजह से कैलेंडर सबसे अलग है क्योंकि वो इनका पार्ट नहीं, बाकी चारों इसी के पार्ट हैं। क्लियर है? बहुत बढ़िया। ए ऑप्शन था, आपने बहुत अच्छे से मुझे बताया, मुझे उम्मीद थी कि आप ऐसे ही बताएंगे। एक और सवाल आपके सामने हम लाएंगे। Choose the word which is least like the other words in a group. Again question the same, that is carrot, ginger, potato, tomato और turmeric. These are the things, carrot, ginger, potato, tomato, turmeric. मैं हिंदी में लिख देता हूं जिससे आपको याद रहे। इसको बोलते हैं गाजर, इसको बोलते हैं अदरक, इसको बोलते हैं आलू, इसको बोलते हैं टमाटर, इसको बोलते हैं हल्दी। वीको टर्मरिक नहीं कॉस्मेटिक, वीको टर्मरिक आयुर्वेदिक क्रीम, हाँ, सुना होगा ना। हाँ, तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है आपका। ई ऑप्शन टर्मरिक को बताया जा रहा है, वीको टर्मरिक। लेकिन आप, अच्छा टर्मरिक को क्यों बोला आप लोगों ने, कभी सोचा आपने? क्योंकि टर्मरिक औषधि के रूप में यूज होती है ना। आपके दिमाग में यही आ रहा होगा कि सर टर्मरिक तो औषधि है, क्योंकि हल्दी को हम हर जगह औषधि के रूप में यूज करते हैं, हल्दी को मसाले के यूज में प्रयोग करते हैं, है ना। लेकिन हाँ ओके, लेकिन क्या हम जिंजर को औषधि के रूप में यूज नहीं करते? जब आपको गले में खराश, जुकाम, बुखार होता है तो आप कहते हैं अदरक वाली चाय पियो, सौंठ की फंकी ले लो, वो अदरक का ही रूप है, है ना। तो मतलब क्या हुआ, तो जिंजर भी तो सेम ही है। तो यहां बात नहीं बनी, क्योंकि टर्मरिक भी औषधि के रूप में हो सकती है, मसाले के रूप में हो सकती है, ये भी हो सकती है। तो प्रॉब्लम कहां आई? प्रॉब्लम ये आई, हम्म, हाँ नहीं मसाला सब्जी क्यों, जिंजर सब्जी थोड़ी होती है, जिंजर भी तो मसाला ही है। नहीं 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 मेरे साथियों, आप समझो, टमाटर एक इस पेड़ पर लटकते हैं ऐसे गुच्छे में। टमाटर तो पेड़ पर लगते हैं ना, ऊपर जमीन के ऊपर लगते हैं टमाटर, है ना। बीज नहीं तो किसमें बीज नहीं होता। टमाटर पेड़ के ऊपरी हिस्से में लगते हैं, बाकी सभी जड़ हैं। कैरेट जड़ से भूमि के अंदर होती है, अदरक भूमि के अंदर होती है, आलू भी अंदर होता है भूमि के, और टर्मरिक भी भूमि के अंदर ही होता है। बात समझ में आ गई? तो राइट ऑप्शन क्या था? हाँ बिल्कुल सही कहा आमिल, दैट इज टमेटो, पटेटो नहीं टमेटो। अभी याद हो गया, क्योंकि बाकी सभी जड़ें हैं भूमि के अंदर पनपती हैं, सिर्फ टमाटर जो है वो पेड़ पर लगता है, ऊपर लगता है, पौधे होते हैं टमाटर के। राइट ऑप्शन था ऑप्शन नंबर सी टमाटो। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, choose the word which is least like the other words in a group, यानी आपको देखना है इनमें से कौन सा विषम है। मून, चंद्रमा, वैसे आपको इंग्लिश में पहचानना चाहिए इनको। सन, सूर्य, यूनिवर्स में ब्रह्मांड, स्टार मीन्स तारे, प्लैनेट्स मीन्स ग्रह। तो ये सब इनके हिंदी के नाम मैंने लिख दिए हैं। आलू, अरे आलू तना है, मैंने ये नहीं बोला वो जड़ है, मैंने कहा भूमि के अंदर, पूनम जी ये सब भूमि के अंदर पाए जाते हैं। अब वो तना है कि जड़ है वो हम ईवीएस में पढ़ेंगे। हमने क्या देखा, ये सब इनके जो फल जो आपने निकला वो सब क्या अंदर निकलता है, अंदर की तरफ जाता है, भूमि के अंदर पाए जाते हैं, ये भूमिगत चीजें हैं। और टमाटो भूमि के बाहर की चीजें हैं। हाँ आपने, क्योंकि इसमें डी होगा, क्योंकि इसमें बीज नहीं होता है और सब में नहीं। क्यों? आलू को बीज नहीं बोया जाता, आलू का बीज बोया जाता है। अदरक का बीज नहीं बोते हैं, बिना बीज के कैसे कोई चीज हो जाएगी। हल्दी का बीज नहीं होता, हल्दी भी ऐसी बोई जाती है जैसे अदरक बोई जाती है। ओके चलो, सवाल आपके सामने है और मैं चाहूंगा आपका जवाब मिले मुझे। अब सवाल आपके सामने है, उम्मीद करता हूं। ऑप्शन क्या? सी। सबने कहा यूनिवर्स, ब्रह्मांड। क्यों लिखा आपने ब्रह्मांड, यूनिवर्स क्यों बोला? क्योंकि एक ब्रह्मांड में तारे, चंद्रमा, सूर्य, ग्रह सब ब्रह्मांड के अंतर्गत आते हैं। आप कहते हैं ना मिस यूनिवर्स, सुना होगा आपने मिस यूनिवर्स। इसका मतलब क्या है कि जितने भी इस ब्रह्मांड में चीजें, पृथ्वी वालों ने, पृथ्वी वालों ने अपना अभी तय कर दिया सब कुछ कि तू ब्रह्मांड की सुंदरी है। भाई मुझे एक बात बताओ, ब्रह्मांड की सुंदरी मतलब उसमें सब आ गए, परियां भी आ गई, उसमें इंद्रलोक की इंद्रानी भी आ गई, अप्सराएं भी आ गई, वो कहां छोड़ दी पता नहीं, बस पृथ्वी की लड़कियों को ही बोल दिया तुम वो मिस यूनिवर्स। <laughs> तो थोड़ा लॉजिक अलग है ना, मिस इंडिया मिस अमेरिका समझ में आता, लेकिन मिस यूनिवर्स मुझे समझ में नहीं आया। ठीक है ना, क्लियर है, बात समझ में आ गई?
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके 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 ओके, आप समझ में आया। Is it clear? That is universe, क्योंकि इन सब का आ, आ, और स्पीड बढ़ाएं भाई, और कितनी स्पीड बढ़ाई जाए? अब तो फिर मुझे एक्सीलेटर ज्यादा दबाना पड़ेगा, पेट्रोल ज्यादा फूकेगा। अगर मैं ज्यादा एक्सीलेटर दूंगा, कहते हैं ना ज्यादा एवरेज दोगे तो पेट्रोल ज्यादा फूकता है, नुकसान ज्यादा होता है। तो आपका फायदा हो सकता है लेकिन बाकी का नुकसान भी तो होगा। थोड़ा आराम से कूल होके पढ़ो, स्पीड एकदम ओके है, सवाल भी ओके है, समझ आने का थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा सा सोच समझ के चलेंगे, सवाल कम नहीं है लेकिन आपको भी कोई गम नहीं है, मुझे उम्मीद है आप समझ रहे होंगे मेरी बातों को। Okay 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 Aamil, okay Aamil, जल्दी से जाइए अपनी नमाज अदा करके आइए। केमिस्ट्री, ज्योग्राफी, जूलॉजी, बॉटनी या फिजिक्स, इनमें से अलग कौन सा है? यानी केमिस्ट्री तो विषय है ना, रसायन शास्त्र, भू भूशास्त्र यानी भूगोल, जूलॉजी जीव जीव विज्ञान, जंतु विज्ञान और भौतिक, इनमें सबसे अलग कौन सा है आपको बताना है। तो मुझे उम्मीद है क्या मिलेगा जवाब। तो यहां पर सबसे पहले मुझे मिला है शाया का आंसर, that is वो बोल रही हैं बी, यानी यानी ज्योग्राफी। भाई देखो, आप जब साइंस साइड पढ़ते हो, जब आप लोग साइंस साइड पढ़ते हो, तो मैं तो साइंस साइड से पढ़ रहा हूं, तो साइंस साइड में आप कौन सा ग्रुप चूज करते हो? आपने कहा पीसीएम, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, और एक और होता है पीसीबी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। तो ये जो केमिस्ट्री मैथ फिजिक्स सब साइंस हैं, बायोलॉजी भी साइंस है, लेकिन बायोलॉजी आगे चलकर दो पार्ट में टूट जाती है, that is zoology and botany, जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान। तो ये सब क्या है? ये केमिस्ट्री है, ये जूलॉजी है, ये बॉटनी है, ये फिजिक्स है, ये सब साइंस की ब्रांचें हैं, ये सब साइंस की ब्रांच हैं, जबकि ज्योग्राफी साइंस की ब्रांच नहीं है, इसलिए ये अलग है। क्लियर है भाई, समझ में आ गई बात? कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। बहुत बढ़िया, एक और सवाल, चलो बढ़ते हैं। ये रहा, choose the word which is the least like the other words in a group. अब क्या करें? Sisters, friend, brother, father, mother, इनमें से, हाँ बहुत बढ़िया, तो आपको बताना है मुझे इसका आंसर क्या होगा। Let's see what will be your right answer. Choose the word. तो यहां पर जवाब क्या मिलता है? Let's see, sister, friend, brother, father, mother, और यहां पर मिला है ऑप्शन नंबर बी, और बिल्कुल सही बात है, क्योंकि sister, brother, father, mother, these are the family members and these are in the blood relation, ये ब्लड रिलेशन में होते हैं, जबकि फ्रेंड जो है वो फैमिली मेंबर भी हो सकता है और फैमिली के बाहर का दोस्त, स्कूल का दोस्त, पड़ोस का दोस्त, गलियारे का दोस्त हो सकता है। तो राइट ऑप्शन क्या था? Option number B is the right answer, क्योंकि ये सबसे अलग आपको लग रहा है, दिख रहा है। एक और सवाल, Choose the word which is least like the other words in a group. आपको बताना है इनमें से कौन सा वर्ड अलग है, that is zinc, aluminium, copper, mercury या आयरन। अब देखते हैं इनमें से आपका जवाब कौन सा मिलता है मुझे। क्वेश्चन है zinc, aluminium, copper, mercury, iron. अब ये सारी चीजें जो हैं आपके सामने लिखी हुई हैं, जिंक है, एल्यूमिनियम है, कॉपर है, मर्क्यूरी है या आयरन है। तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है, आयरन, मरकरी। सब लोगों ने अपना अपना आंसर अलग दिया, कोई बोला है मरकरी, कोई बोले मरकरी, कोई बोले एल्यूमिनियम, कोई बोले कॉपर, कोई बोले आयरन। क्या बात है। लेकिन आपको बता दें यहां पर जो आंसर आप दे रहे हैं आयरन, जो आयरन है वो अफसोस आपने गलत विकल्प को चूज कर लिया है। कृपया करके पुनः प्रयास करें, आपका जवाब गलत है जिन्होंने आयरन को चूज किया है। I R is the, हाँ, that is mercury, just because of mercury is पारा, और पारा हमेशा आपको लिक्विड फॉर्म में मिलता है। ये एकमात्र ऐसा इनमें दिया हुआ मेटल है जो लिक्विड है। जितने भी मेटल हैं वो सभी ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, सॉलिड स्टेट में होते हैं, लेकिन ये जो मर्क्यूरी है ये लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, इसलिए ये अलग है। तो जब भी आप चीजों को पढ़ेंगे, हाँ ये पारा ही है, डी मर्क्यूरी पारे को तो बोलते हैं, बिल्कुल सही कहा आपने टाइम। तो समझो इस बात को। तो आप जब इस चीज को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो इस बात का हमेशा याद रखिएगा कि जब भी इन चीजों को समझते हैं, आप जब भी रीजनिंग पढ़ते हैं तो आपको हर एक चीज का नॉलेज होना जरूरी है, तभी आप चीजों को समझेंगे। बहुत बढ़िया, समझ में आया ना आयरन क्यों गलत था और मर्क्यूरी क्यों सही था, क्योंकि लिक्विड स्टेट में होता है। एक और सवाल, choose the word which is least like the other words in the group. What is it? Lion, cheetah, bear, tiger, leopard. What is the right answer? Let's see what will be your right answer. That is lion, cheetah, bear, tiger, leopard. Let's see what will be your right answer. तो यहां पर मुझे मिला है, कोई बात नहीं, चलता रहता है। तो बी ऑप्शन दे रहे हैं चीता, बहुत बढ़िया। तो यहां पर चीता ऑप्शन सबसे पहले मुझे मिला है और उससे पहले बियर मिला है। तो आपको बता दें तो यहां पर सबसे अलग प्रजाति में जो, अरे ये तो बहुत कॉमन सवाल था मेरे साथियों दोस्तों, बियर मीन्स क्या होता है? बियर माने क्या होता है? बियर माने क्या होता है? वो पीने वाली बियर नहीं है ये, वहां से निकलो ऊपर की तरफ, ये पीने वाली मत समझ लेना, कभी खुशी मनाओ, ये वो नहीं है। बियर मीन्स भालू, सुना ना भालू, भालू, तो ये बियर माने भालू है, जबकि भालू की प्रजाति अलग है, जबकि जितनी भी है ये सब लॉयन फैमिली से बिलोंग करता है। लॉयन मीन शेर, चीता, टाइगर एक ही बात है, लियोपर्ड, बगीरा, ये सब एक ही, एक ही प्रजाति में है सारे, यानी इसको बोलते हैं कैट प्रजाति। क्या बोलते हैं? कैट। सुना आपने कैट, बिल्ली, तो ये सब बिल्ली की प्रजाति में गिने जाते हैं। These are known as cat, cat species. तो ये कैट में आते हैं, लॉयन भी, चीता भी, टाइगर भी, लियोपर्ड, खुद कैट। तो ये क्या है, जितने भी ये कैट फैमिली से बिलोंग करते हैं, क्योंकि इन सब में वही गुण होते हैं जो कैट में होते हैं, बस स्पीड, फुर्ती, चाल वो सब अलग होती है। Is it clear? तो bear is different from these others. एक और सवाल आपके स्क्रीन पर लाता हूं, दीजिएगा जवाब। Okay, choose the pair in which the word are different related, that is joule energy, ampere current, radian degree, pascal pressure, watt power. So अगर हिंदी की बात करें तो जूल ऊष्मा यानी ऊर्जा, एम्पियर दैट इज विद्युत, radian degree, pascal pressure means दाब, वॉट मीन्स पावर मीन्स शक्ति। तो इनमें से कौन सा गलत रिलेट करता है? तो देख लेना, ये सवाल आपको इस तरह से एग्जाम में मिल जाते हैं कई बार। और आप जब रीजनिंग को पढ़ते हैं तो आपको मैं बार बार बोल रहा हूं, आपको बहुत सारी चीजों को समझने की आवश्यकता होती है, चीजों को पढ़ने की आवश्यकता होती है। देन आप सभी लोग चीजों को समझिएगा, इनमें कौन सा अलग क्या बताते हैं। सी ऑप्शन दिया जा रहा है मुझे सबसे ज्यादा, सी ऑप्शन समझे, रेडियन डिग्री, क्या बात है। देखो जूल जो है वो एनर्जी को मापने का मात्रक है, यानी एनर्जी को हम जूल में मापते हैं, वहीं करंट को हम एम्पियर में मापते हैं, वहीं पास्कल में हम प्रेशर को मापते हैं और वाट में हम पावर को मापते हैं। जबकि रेडियन और डिग्री दोनों ही एंगल को मापने के मात्रक हैं, यानी दोनों सेम है। रेडियन डिग्री यानी रेडियन हम किसी एंगल को पाई में मापते हैं, डिग्री हम 10 डिग्री ऐसे मापते हैं। तो ये दोनों सेम बात है, क्योंकि एक पाई इज इक्वल टू क्या होता है, 180 डिग्री के बराबर होता है। तो ये दोनों सेम है, दीज आर द सिनोनिम्स, ये एक ही चीज को मापने के काम आते हैं, दैट इज एंगल। क्लियर बात समझ में आ गई? तो ये इसलिए अलग था, बाकी सब ठीक थे, बहुत अच्छे से जवाब दिया आपने। One more question for you guys. अच्छा अच्छा लग रहा है, ऐसे ही जवाब देते रहो और पाते रहो आगे। ओके, बहुत बढ़िया। Choose the pair in which the word are differently related, that is stale, fresh, truth, lie, slow, sluggish, teach, learn, kind, cruel. इन सबके मीनिंग भी आपको पता होने चाहिए।
राधे राधे। हिंदी में लिखना पड़ेगा क्या? अगर आप चाहें तो मैं इसको हिंदी में अनुवाद कर देता हूं। ए स्टेल मीन्स होता है बासी, क्या बोलते हैं इसको? बासा। इसको बोलते हैं ताजा, इसको बोलते हैं सत्य झूठ, इसको बोलते हैं धीमा, इसको बोलते हैं सुस्त, इसको बोलते हैं टीच पढ़ना लिखना, इसको बोलते हैं दयालु, इसको बोलते हैं क्रूर, यानी कि हिंदी मीनिंग है, ठीक है ना। तो यहां पर डी ऑप्शन दिया जा रहा है टीच लर्न। चलिए बहुत अच्छी बात है, सब लोग डी ऑप्शन को दे रहे हैं, डी ऑप्शन सबने बहुत अच्छे से दिया है। लेकिन आपको बता दें फिर से आप लोगों ने गलत विकल्प का चुनाव किया है। हमें बड़े दुख के साथ ये बात आपको बतानी पड़ रही है कि आपका चुनाव गलत है, कृपया सही चुनाव करें। आपके सुझाव आमंत्रित हैं, फिर से आप चुनाव कर सकते हैं। यदि आपका विकल्प डी नहीं होगा तो आप किस विकल्प को पुनः चुनेंगे? क्यों बताते हैं। स्टेल मीन्स बासी, फ्रेश मीन्स ताजा, ताजी बासी अपोजिट वर्ड। ट्रुथ माने सत्य, लाई माने झूठ, झूठ और सत्य। स्लो माने धीमा, स्लगिश माने सुस्त। तो आदमी जो धीमा होता है वही सुस्त होता है, ये सिनोनियम है यानी पर्यायवाची। ये क्या है? ये पर्यायवाची है, ये पर्यायवाची है। बाकी सब क्या है? हाँ, ये क्या है? बाकी सब क्या है? बाकी अपोजिट हैं, एंटोनिम्स हैं, यानी विलोम शब्द हैं। टीच लर्न, पढ़ना लिखना एक दूसरे के विलोम होते हैं। काइंड और क्रूल, दयालु और क्रूर एक दूसरे के विलोम होते हैं, सब विलोम हैं। लेकिन ये जो वर्ड लिखा है दिस इज सिनोनियम। तो आप सभी ने गलत ऑप्शन का चुनाव करके गलती की है। अभी इसका चुनाव आगे वाले प्रश्न में सही करने की हम कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Choose the pair in which the word are differently related. Shoe leather, iron axe, table wood, jewellery gold, shirt fabric.
हाँ, सभी साथियों को मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक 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 शुभकामनाएं। आप अच्छे कार्य करें, देश का नाम रोशन करें और आगे बढ़ें। अर्पित जी आपका बहुत धन्यवाद। और लड्डू खाओ, मेरे पास आ जाओ, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं जवाब। Choose the pair in which the word are differently related, that is shoe leather, iron axe, table wood, jewelry, gold, shirt fabric. तो राइट ऑप्शन क्या होगा आपका जवाब, देखते हैं क्या मिलता है आपका। बहुत सिंपल सवाल है, अगर आप समझ कर आंसर देंगे तो एक बार में आप इसका आंसर दे सकते हैं इजीली। सब सोच रहे हैं option number E shirt fabric. चलो समझा देते हैं, देखो ध्यान से समझना। फैब्रिक मींस कपड़ा, कपड़े से क्या बनती है? शर्ट। फैब्रिक से आप शर्ट बनाते हैं, जो भी आप देना, अरे बड़ा अच्छा फैब्रिक है, ओ बहुत अच्छा फैब्रिक है, हाथ में लेके भी देखते हैं, अच्छा बड़ा अच्छा फैब्रिक है। फैब्रिक से क्या बनती है? शर्ट। ऐसी गोल्ड से क्या बनता है? सब मेरी माताएं बहनें जानती होंगी। गोल्ड से क्या बनती है? ज्वेलरी। गोल्ड से ज्वेलरी बनती है। लकड़ी से क्या बनती है? टेबल। लेदर से क्या बनता है? जूता। क्या कुल्हाड़ी से लोहा बनता है? अब बताओ, एक्स मीन्स कुल्हाड़ी, क्या कुल्हाड़ी से लोहा बनता है या लोहे से कुल्हाड़ी बनती है? हाँ बहुत बढ़िया। तो राइट ऑप्शन अभी भी गलत है आपका। The right option is B. दोबारा समझो, आप समझो, इधर से इधर को चलो ना, लेदर से क्या बना? जूता। लकड़ी से क्या बनी? टेबल। गोल्ड से क्या बना? ज्वेलरी। फैब्रिक से बना शर्ट। तो क्या कुल्हाड़ी से लोहा बना या लोहे की कुल्हाड़ी बनती है? कितना सिंपल लॉजिक था, बस आप थोड़े से घूम गए और घूमे हो, हाय घूमे हो, ऐसा हो गया। अरे पूरी अनअकैडमी पे हमारा क्वेश्चन जो घूमे हो, हाय घूमा। एक गाना आया था ना, दूर हट जा रे हट जा रे छोरा, दूर हट जा रे हट जा, दिया आना तो है ऐसा झटका, दूर हट जा रे हट जा। समझ आ गया? हाँ, एक और सवाल आपके स्क्रीन पर रखता हूं, दीजिएगा उसका भी जवाब। ओके, क्या होता है? Let's see. Choose the number which is differently from other in the group. आपको बताना कौन सा अलग है। ए 17, 27, 29, 37, 59, इनमें से कौन सा नंबर आपको लगता है अलग है? देखते हैं जवाब। कौन सा नंबर है जो आपको दिखता है कुछ कुछ अलग है? हिंदी भी बताएं। ओके ओके, हिंदी में तो बता रहा हूं मैं। निम्न में से उस संख्या का चुनाव करो जो इन सबसे अलग है, भिन्न है। मैं कहां से बिलोंग करता हूं? मैं बिलोंग करता हूं यूपी, जिला गाजियाबाद में पहले था, लेकिन अभी जिला हापुड़ बन चुका है।
डन, 27, क्या बात है, बहुत बढ़िया शाया, बहुत अच्छा आपने जवाब दिया है। सहाय शशि बी, ओके, क्यों है बी? पता लगा कुछ, कुछ जाना कि नहीं पहचाना? कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है। क्या जाना पहचाना लग रहा है? अरे हमने देखा भैया यहाँ तो 17 ये तो प्राइम नंबर है, अरे ये भी नंबर प्राइम होता है, 37 भी प्राइम होता है, 59 भी प्राइम होता है, ये तो बेचारा 27 ही था जो कंपोजिट आ गया, ये तो भैया कंपोजिट आ गया, इसको भेजो वापस, गलत कैटेगरी में फंस गया ये, है ना। क्यूब भी है और अकेला नंबर ये जो कंपोजिट है, बाकी सारे नंबर क्या हैं? प्राइम नंबर हैं, अभाज्य संख्याएँ, ये तो अभाज्य में आगे फंस गया है। 27 तो फंस गया है यहाँ पर आकर के, इसको बाहर भेजो, इसको विदेश अपने देश भेजो, है ना, यही गलत था। हाँ, 3 का क्यूब भी है, बाकी तो कोई नहीं है। बहुत बढ़िया, एक और सवाल, चलो। Choose the number which is differently from other in the group. Choose the number which is different from other in the group. 120, 168, 290, 380 और 728। यानी ए नहीं होगा, ए नहीं होगा, ए काहे हो जाएगा, एक मिनट रुको, ए काहे हो जाएगा, ये 17 प्राइम नंबर है और सभी प्राइम नंबर्स हैं, सारे प्राइम है ना, एक ही है बस कंपोजिट नंबर। चलो निम्न में से उस संख्या का चुनाव करो जो बाकी सबसे अलग दिख रही है आपको। देखते हैं, 120, 168, 290, 381, 728। तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। सवाल आपके समक्ष है और मैं चाहूँगा आप लोग सही विकल्पों का चुनाव जरूर करें और कोशिश करें कि आपका जवाब एकदम सही सही आ जाए। बहुत ही सिंपल। और यहां पर सी ऑप्शन सबसे तेजी से मुझे दिया है, सी। चलो मैं बुक कर देता हूं सी ऑप्शन को आपके नाम पर, और, और बाकी लोग भी सोच सकते हैं इस पर क्या जवाब दिया जाए। अच्छा सवाल है, अच्छा जवाब है, इजीली मैनेज हैंडल कर सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। और आपने दिया है ऑप्शन नंबर सी। सब लोग सी बोल रहे हैं कि इस किस, किस तरीके से आपने सी दिया, मैं समझ नहीं पाया। चलो इसमें एक चीज देखते हैं, ये मैं क्या देख रहा हूं यार, इसमें अगर मैं एक जोड़ दूं तो ये 121 बन जाएगा, ये तो स्क्वायर बन गया ग्यारह का, इसमें भी एक जोड़ दो तो क्या बन गया? आपने कहा सर ये भी एक स्क्वायर बन गया, है ना। अगर इसमें से एक कम कर दूं तो 289, शायद ये भी स्क्वायर बन गया सत्रह का। आपने कहा 301 जोड़ दें या एक घटा दें तो एक जोड़ेंगे तो इक्यासी, एक घटाएंगे तो तीन सौ नवासी, कोई सा भी स्क्वायर नहीं बनना। इसमें एक जोड़ दें तो सात सौ उनतीस। यानी आपने क्या देखा, आपने क्या पाया, क्या पाया, अब आया कि नहीं आया? यानी अगर हम किसी भी नंबर में एक जोड़ें या कम करें, सारे पूर्ण वर्ग हैं। ये 380 ऐसा नंबर है जो पूर्ण वर्ग नहीं है। देखो इसमें आपने एक जोड़ा बना, एक जोड़ा बना, एक कम किया तो भी बन गया, इसमें भी एक जोड़ा तो बन गया। यानी एक कम या एक ज्यादा करने पर सभी संख्याएं पूर्ण वर्ग में परिवर्तित हो रही हैं, लेकिन ये 380 नहीं हो रही है। क्या करें बताओ, मार दे क्या इसको? आप बताओ, अब आया? हाँ, समझ गए ना। तो ऐसी संख्या भी आपको पूछी जा सकती है। तो सभी लोग अपने कानों को खोल के आंखों को बड़ी बड़ी कर लें, जिससे कि आपके, और एक कान पर हाथ भी लगा के रखें, क्योंकि जब सवाल को देखें तो एक सौ पचपन में बड़े पापा कहते थे, बड़े बूढ़े बोलते थे, हमारे बुजुर्ग बोलते थे, अरे तू एक कान से सुनता है दूसरे कान को निकाल देता है। तो मैं बोला लो अब बोलो, अब क्या होगा, ये क्या कर लिया भाई तूने? बोले जी कान बंद कर लिया, निकलने वाला बस इनकमिंग शुरू हुआ, आप बोल दो इधर से आएगा तो यहीं रुक जाएगा, बाहर नहीं निकलेगा। तो सवालों को करते समय ऐसी काम करना है आपको भी, कुछ बाहर ना निकल जाए। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर रखते हैं, ये रहा। Choose the number which is different from other in the group. 29, 53, 85, 125, 147. तो देखते हैं आपका जवाब मुझे क्या मिलता है। 29, 53, 85, 125, 147. तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है आप लोगों का। सही जवाब सही मायनों में सही होना चाहिए, गलत का डी ऑप्शन दिया यो यो। शशि का, शशि ने कहा यो यो ऐसे स्वैग, तो स्वैग वाला आंसर है ये, ऐसे है। चलो ऐसे पकड़ते हैं हम पेन को, स्वैग है। चलो बहुत बढ़िया। जानते हैं क्यों स्वैग है ये? क्यों? क्योंकि एकमात्र ऐसा नंबर जो परफेक्ट स्क्वायर यहां दिया हुआ है और कोई नंबर ही नहीं परफेक्ट स्क्वायर। देखो उनतीस भी एक सौ पच्चीस था, बेचारा अकेला फंस गया यहां पर, जो पांच का स्क्वायर था है ना, पच्चीस का स्क्वायर था, यही परफेक्ट स्क्वायर है, बाकी सब अलग अलग हैं, तो एक ही परफेक्ट वही अलग हो गया। हाँ क्यूब भी कर सकते हो, पांच का क्यूब अकेला मात्र है, बाकी नहीं है। ये तो अपने अपने मन के बातें हैं, सोच है। चलो एक और बताओ, choose the number pair group which is different from others. 15 ratio 46, 12 ratio 37, 9 ratio 28, 8 ratio 33. तो what is your right answer? Let's see what will be your right answer. Question आपके सामने है। हाँ पांच का क्यूब, बहुत बढ़िया आप जवाब दे रहे हैं। चलिए देखते हैं, Okay, so D hundred percent D बताया गया है मुझे, क्या बात है। तो यहां पर राहुल जी आए हैं, कैसे हैं राहुल यादव? और ताला लगा दिया है आते ही डी पर, लगाओ ताला, लॉक कर दो ताले को। ओके डी, डी को लॉक करने की बात हो रही है, आठ तैंतीस बोला जा रहा है मुझे, सब लोग यही बोल रहे हैं, क्या इसको लॉक किया जाए कंप्यूटर जी? तो क्या किया जाए, क्या डी को लॉक कर? आप श्योर हैं? एकदम श्योर हैं। आपने कहा हम एकदम तैयार हैं, तो आप श्योर, हम भी श्योर, डी एकदम करेक्ट जवाब। क्यों? आप देखो, अगर मैं इसका पहाड़ा तीन बार पढ़ता हूं, पंद्रह तीन पैंतालीस, उसमें एक जोड़ दो तो कितना आया? छियालीस। बारह का पहाड़ा तीन बार पढ़ा, बारह तीन छत्तीस, एक जोड़ा तो कितना है? सैंतीस। नौ का पहाड़ा तीन बार पढ़ा, नौ तीन सत्ताईस, इसमें भी एक जोड़ दिया ट्वेंटी एट। लेकिन जब आठ का पहाड़ा तीन बार पढ़ा तो ये हुआ चौबीस, उसमें एक जोड़ा तो कितना आना चाहिए था? ट्वेंटी फाइव। तो यहां पर ट्वेंटी फाइव आना चाहिए था, आपका आंसर हो जाता। हाँ ओके ओके, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल। आप तीन से भी डिवाइड करेंगे सारे डिवाइड हो जाएंगे। देखो छियालीस को काटेंगे पैंतालीस, छत्तीस, सैंतीस, चॉइस इज योर्स। करना आपको जैसा चाहे वैसे कर सकते हैं। लाइक वाइक करते रहो, ये लाइक में कंजूसी बिल्कुल नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी भैया, कंजूसी नहीं चलेगी। हाँ इसको पक्का बढ़ाओ आगे, जब तो मजेदारी है, तभी तो हमें पता लगेगा। हाँ ओके, एक और सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Choose the number of your group which is different from others. 3 5 5 3 6 2 and 7 3. तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है आपका। बहुत सिंपल सवाल, उम्मीद करता हूं आपका जवाब मुझे मिलेगा। कर दिया डोली, बहुत बहुत शुक्रिया डोली, आपका आभार, आपका आभार हम व्यक्त करेंगे। हमारे अधिकारी आपसे जरूर संपर्क करेंगे आपके लाइक के लिए। शुक्रिया, शुक्रिया किरण। एक और लॉक किया जाए तो कंप्यूटर जी यादव जी कह रहे हैं एक को लॉक किया जाए, क्या किया जाए? कर दिया जाए लॉक एक को, पक्का लॉक कर दिया जाए। डी को बोल रही हैं शशि, डी को लॉक किया जाए। कोई एक बोले, कोई बोले ए, कोई बोले डी, लेकिन अगर आपने ए बोला है तो आपने एकदम गलत जवाब दिया है, तो आपका जवाब गलत है। अगर आपने डी ऑप्शन का चुनाव किया है तो आपका विकल्प एकदम सुंदर सुंदर है, डी विकल्प एकदम सही है। क्यों जानेंगे इसको अच्छी तरह से। पांच और तीन को अगर जोड़ते हैं तो आठ आता है, पांच और तीन को फिर से जोड़ते हैं तो आठ आता है, छह और दो को जोड़ेंगे तो भी आठ आता है, लेकिन सात और तीन को जोड़ेंगे तो दस आता है, और यहीं पर काम बिगड़ जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया शशि, आपने एकदम सही बोला है, सही बताया आपने, एकदम राइट ऑप्शन था ऑप्शन नंबर डी। तो आपका जवाब सही है जी। एक और सवाल की तरफ कदम बढ़ाते हुए और देखते हैं एक और नया सवाल आपके सामने आता हुआ।
ओके, 45, 27, 30, 18, 20, 10, 15, 12, इनमें सबसे अलग वाला बता दो कौन सा है, जरा देखिए तो सही कौन सा अलग दिख रहा है भैया इनमें से, जरा बताइए मुझे आंसर। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी से बताओ क्या होगा इसका जवाब। 45, 27, 30, 18, 20, 10, 15, 12, इनमें से सही जवाब को पकड़ के जल्दी से दबा के बताओ मुझे आंसर क्या होगा। 1 2 3 4, देखेंगे क्या मिलता है आपका इस सवाल का जवाब। Okay, waiting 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 waiting, तो वेट, इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना खबर। सर हम हमसे Reasoning तो हो जाती है लेकिन मैथ नहीं बनता। शशि मैं मात्र एक दिन Reasoning पढ़ाता हूं, बाकी के 6 दिन मैं Maths पढ़ाता हूं। आप डेली ज्वाइन करो, शाम को 4 बजे मेरा क्लास होता है। C option, C option, C option, क्या बात है, सब लोग सी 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 बोल रहे हैं, कर देते। क्यों बोला सी जानते हैं? क्योंकि भाई 3 से काटो ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, 3 3 से ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, 3 से ये भी कटेगा, सारे ही संख्या 3 से डिवाइड है। एकमात्र संख्या थी ये वाली जो अलग थी, जो 3 से डिविजिबल नहीं थी। आप इसको ऐसे भी काउंट कर सकते थे, देखो 12 दूनी 24 होते हैं, 18 दूनी 36 होते हैं, 27 दूनी 54 होते हैं, लेकिन ये सिर्फ डबल लिखा है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन हम एक कॉमन चीज हाँ ढूँढने की कोशिश करते हैं जिससे कि हमारे सवाल में कोई भी समस्या ना आए। आगे बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ, देखते हैं वन मोर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Choose the number pair group which is different from others. 81 63, 24 48, 21 15, 13 39. और आपका जवाब क्या आएगा? Let's see what will be your right answer. Choose the number pair group which is different from others. 81 63, 24 48, 21 15, 13 and 39. जवाब मिला है बी, जवाब मिला है बी। ओहो हो, देख लेते हैं तो जवाब क्या मिल रहा है। तो यहां पर सबका आंसर अलग अलग मिल रहा है। चलो देख लेते हैं, देखो क्या है। यहां पर 3 से ये नहीं कटता, सारे 3 से कट जाते हैं, है ना। अभी हमने रूल बताया ना आपको, देखो भाई सारे नंबर 3 से कट रहे हैं, लेकिन ये तो 3 से कट जाता है ना, तो ये रूल तो नहीं लगेगा क्योंकि वहां दोनों नंबर 3 से नहीं कट रहे थे। तो इस ग्रुप में अगर दोनों नंबर 3 से डिवाइड होते तो ये दोनों भी 3 से डिवाइड होने जरूरी है। समझने की कोशिश करना भाई, ये दोनों नंबर 3 से डिवाइड हैं, ये भी 3 से डिवाइड है दोनों नंबर, तो ये भी तो 3 से दोनों डिवाइड होने चाहिए, है ना। आप इसलिए तो कह रहे होंगे, लेकिन कंडीशन समझना, इसमें दोनों नंबर डिवाइड नहीं है, एक नंबर डिवाइड, लेकिन डिवाइड तो है, डिवाइड तो है, है ना? तरीका नंबर एक, तो भाई इसमें पेयर में हर एक नंबर तीन से डिवाइड था, सिर्फ ये नंबर डिवाइड नहीं था। अगर आपको क्वेश्चन ये मिलता है तो राइट ऑप्शन आप इसको लगा सकते हैं। बाकी सब तीन से डिवाइड है, सिर्फ ये वाले ग्रुप में दोनों नंबर तीन से डिविजिबल नहीं है। इज इट क्लियर? आसानी से समझ में आया? बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया। धन्यवाद आप सभी का कि आप जुड़ जाते हैं, लग जाते हैं कमाल से। और आपको बता दें दोस्तों, अगर आप नए हैं, पहली बार जुड़े हैं मेरे साथ, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं लगातार और आप बात कर सकते हैं मुझसे लगातार। लाइक करें सेशन को, सब्सक्राइब करें सेशन को और आगे बढ़ते रहें तेजी के साथ। और मेरे बाद क्लास होगी आप सभी लोगों के लिए, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो वीडियो को और शेयर कर दो जल्दी से आगे। तो बहुत जल्द मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए दीजिएगा इजाजत। नमस्कार, शुक्रिया, thank you very much, have a nice day.